एक गांव में कीर्ति और बालू नाम के गरीब भाई बहन रहते थे। उनके पास रहने के लिए घर नहीं था और ना ही उनकी देखभाल करने वाला कोई आसरा, इसलिए वे दोनों बहुत दिक्कत में जी रहे थे। उनसे जो काम बन पाता वो किया करते थे। कभी खेती का काम कर लिया करते तो कभी पुराने वस्तु बेचने का काम करते थे। उन्हें जो भी काम मिलता उसे बिना मना किए वो दोनों कर लिया करते थे। इसके बावजूद भी उन्हें हर दिन काम नहीं मिलता था। कुछ दिनों से नाकाम होने की वजह से वे दोनों काम ढूंढते हुए हर बार काम देने वाले वीर नाम के एक आदमी के पास गए। वीर के पास पहुंचकर उन दोनों ने वीर से कहा,
वीर दादाजी, आप अच्छे से जानते हो ना, हम जब तक काम नहीं करते हमारा पेट नहीं भर पाता, और आप ही तो हमें हमेशा काम देते हो। पर पिछले बहुत दिनों से आपने हमें कोई काम नहीं दिया। आपको हमें काम देते हुए कुछ 2-3 हफ्ते हो गए।
हाँ दादाजी, आपने हमें काम नहीं दिया, इसका मतलब आपके पास काम नहीं या तो आपकी तबीयत ठीक नहीं, यही जानने के लिए हम यहाँ आए हैं। पर आपको देखकर लग रहा है आपकी सेहत ठीक है। पर दादाजी, आपने हमें काम क्यों नहीं दिया, क्या हम जान सकते हैं? ऐसे कीर्ति के पूछने पर वीर ने कहा,
देखने में पिद्दे जैसे हो तुम दोनों और मुझसे सवाल कर रहे हो। तुम दोनों को काम देने का क्या मैंने कोई ठेका लेकर रखा है? क्या कोई नियम है इस गांव का? तुम काम में कितने निपुण हो ये तुम्हारे कहने पर नहीं, मालिक के सोचने पर निर्भर करता है। एक बात बताता हूँ, अच्छे से ध्यान में रखना। मैंने तुम्हें इसलिए काम नहीं दिया क्योंकि तुम निपुण हो, बल्कि इसलिए क्योंकि उस समय मेरे पास और कोई काम करने के लिए नहीं था। अब समझ में आई तुम्हारी हैसियत तुम्हें। निकलो यहाँ से अब।
ऐसा कहकर जबरदस्ती बच्चों को बाहर निकाल देता है। वीर की बातें उन दोनों को बहुत गहरी लग गई थी। वे दोनों दुखी होकर अपने पेड़ के पास चले गए। तब बालू ने कीर्ति से कहा,
दीदी, अपने हालातों पर मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है। अपनी पहचान बताने के लिए अपने माँ बाबूजी साथ नहीं और रहने के लिए कोई जगह भी नहीं। हमें देखने वालों की सभी की नजरें वीर की जैसी ही छोटी होगी।
हाँ भाई, तू सच कह रहा है। हमारी पहचान के लिए हमारे माँ बाबूजी का होना बहुत ज़रूरी था। यह कम से कम घर होना चाहिए था। माँ बाबूजी के तो हम वापस नहीं ला सकते, लेकिन अपने लिए एक घर बनाना बहुत ज़रूरी है।
हाँ दीदी, हमारा घर होना चाहिए, पर अपना घर हम कहाँ बना सकते हैं?
गांव की सारी जमीन यहाँ किसी न किसी की है। हम गांव के बाहर नदी के पार एक घर बनाते हैं। कीर्ति की कही बातें बालू को भी जच गई। उन दोनों ने मिलकर नदी के किनारे से मिट्टी उठाकर इकट्ठा किया। करीब 2 महीने तक कड़ी मेहनत के बाद उन दोनों ने अपना घर बनाया। इस तरह अपना खुद का घर बनने के बाद वे दोनों वहां पर खुशी से रहने लगे। पर उन दोनों की ये खुशी ज्यादा दिनों तक टिक नहीं पाई। अकाल वर्षाओं के कारण उनका घर ढह गया।
दीदी, इतनी मेहनत से हमने अपना घर बनाया था। जितने दिनों तक घर बना उतने दिन भी हम खुशी से नहीं रह पाए। ना जाने कैसी मुआ बरसात थी, अपनी खुशियां साथ ले गई।
किसी को भी कुछ भी कहना बेकार है बालू। इतने वर्षों तक बरसात से जब नदी भी नहीं भरती थी, इस बार अचानक नदी पार कर अपना घर भी बहा कर ले गई। किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा। ये सब किस्मत की गलती है, अपनी नहीं। अपनी किस्मत ही अच्छी नहीं लिखी गई बालू, वरना आज हम भी सभी की तरह अपना माँ बाबूजी के साथ खुशी से रहते। अपनी किस्मत ही ठीक नहीं, हम इन सब से छुटकारा नहीं पा सकते। हमारे पास और कोई रास्ता नहीं। चल और किसी जगह फिर से अपना घर बनाते हैं। ऐसा तय कर अपना सामान लिए दोनों नदी किनारे चल रहे थे। तब उन दोनों को नदी में बहती हुई एक बांस की लकड़ी दिखाई दी। इस तरह पानी में बहती हुई उस बांस की लकड़ी को देखकर बालू ने कीर्ति से कहा,
दीदी, तुमने देखा बांस की लकड़ी किस तरह पानी में तैरती हुई जा रही है? इसे देखकर मुझे एक आइडिया आया है।
उसे देखकर भला तुझे क्या आइडिया आया? चल ठीक है, बता क्या आइडिया है।
दीदी, हमने मिट्टी से घर बनाया था ना, इसलिए तो बरसात में सारा पिघल कर चला गया। उसकी जगह अगर हमने बांस की लकड़ियों से अपना घर बनाया होता तो वो बिना डूबे इस तरह पानी में तैरता हुआ जाता ना।
भाई तो है तो बहुत छोटा, पर आइडिया बहुत बढ़िया दिया है तूने। अब जैसे तूने कहा, हम थोड़ा थोड़ा कर बांस की लकड़ियाँ इकट्ठा कर उसी से घर बनाएंगे। फिर कीर्ति और बालू ने एक एक कर जंगल से बहुत सारी बांस की लकड़ियाँ इकट्ठा की। कुछ ही दिनों में उन दोनों ने बहुत सारी लकड़ियाँ इकट्ठी की।
दीदी, हम पानी से घबराकर दूर कहीं घर बनाने से तो अच्छा है क्यों ना नदी के ऊपर ही अपनी बांस की लकड़ी का घर बनाएं। चाहे जितनी भी आंधी तूफान बरसात क्यों न हो, अपनी बांस की लकड़ी तो तैरती रहेगी, डूबेगी नहीं। बरसात की वजह से अगर नदी का पानी बढ़ भी गया तब भी हमें कोई ज्यादा नुकसान नहीं होगा ना।
बालू के कहे मुताबिक फिर उन दोनों ने मिलकर नदी के ऊपर बांस की लकड़ियों से एक सुंदर सा घर बना लिया। उस दिन से वे दोनों बिना किसी मुसीबत के उसी घर में खुशी से रहने लगे।
एक दिन विजया घर घर घूमकर भिक्षा मांग रही थी, पर कोई भी घर के बाहर निकलकर भिक्षा देने के लिए तैयार नहीं था। तब विजया मन ही मन कहने लगी, कितने दयाहीन लोग हैं जो मुझे भिक्षा भी नहीं दे रहे। ये यूं ही चलता रहा तो मैं घर जाकर बच्चों को क्या खिलाऊंगी। सुबह से मेरे बच्चे भूखे बैठे हैं। मैं कुछ न कुछ लेकर आऊंगी, इसी की राह देख रहे होंगे। अब मैं खाली हाथ कैसे जाऊं? और कुछ जगह कोशिश करती हूँ, अगर कोई कहीं कुछ दे दिया तो घर जाकर बच्चों को खिलाऊंगी। ऐसे में अब सर्दी के दिन भी शुरू हुए, हमारे रहने की कोई जगह भी नहीं। मेरे बिना ना जाने मेरे बच्चों का क्या हाल हो रहा होगा। मुझे तुरंत उनके पास जाना चाहिए। ये सोचकर विजया घर के लिए निकल पड़ी। अपनी माँ को दूर से आता हुआ देख बच्चे उसकी ओर बढ़ने लगे।
माँ, आज खाने के लिए क्या लेकर आई हो? बहुत भूख लग रही है माँ। सुबह से हमने कुछ नहीं खाया माँ, तुम्हारे आने का ही इंतजार कर रहे थे।
बालू और कीर्ति की बातें सुनकर विजया का मन बहुत दुखा। बेटा कीर्ति, आज किसी ने हम पर कोई दया नहीं की। हमें आज भी भूखा ही रहना होगा।
माँ, सारा दिन भूखा रहो और रात में ठंड बर्दाश्त करो। एक मुसीबत खत्म होती नहीं, दूसरी शुरू हो जाती है। हाँ माँ, भूख को हम जैसे तैसे बर्दाश्त कर भी ले, पर ठंड को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। हमारी कोई छोटी सी झोपड़ी ही होती तो हम जैसे तैसे उसमें रह लेते, तब हमें सर्दी से कोई तकलीफ नहीं होती ना माँ।
ऐसे कीर्ति ने कहा। विजया कुछ न कह पाई, अपने दोनों बच्चों को बाहों में लेकर रोने लगी। ऐसे कुछ समय के बीतने के बाद विजया ने दूर कहीं जलती हुई आग देखी। बच्चों, थोड़ी दूर वहां पर आग दिखाई दे रही है। इस सर्द से छुटकारा पाने के लिए अब वही एक रास्ता है।
पर माँ, इतनी ठंड लग रही है, ऊपर से बर्फ भी गिर रही है, क्या हम वहाँ जा सकते हैं? हमें अब उतना चलने की शक्ति नहीं माँ, चलते चलते लगता है चकरा कर गिर जाएंगे। मुझसे नहीं होगा माँ।
हाँ बच्चों, मैं तुम्हारी तकलीफ अच्छे से समझती हूँ। अभी इसी वक्त भूख से छुटकारा पाने के लिए हमारे पास कोई चारा नहीं। कम से कम इस सर्दी से छुटकारा तो पा सकते हैं। ऐसे विजया ने कहा। फिर विजया आसपास देखने लगी। उसे एक पेड़ दिखाई दिया। उस पेड़ पर बड़े बड़े पत्ते लगे थे। विजया तुरंत वहां पर गई और कुछ पत्तों को तोड़ लाई। उस बड़े से पत्ते को अपने बच्चों के सर पर आड़े रखकर उस बर्फ से बचाती हुई वो चलती चलती दोनों को आग की तरफ ले गई। आग के पास पहुंचने के बाद उसे देखकर कीर्ति ने माँ से कहा, माँ, ये आग तो लगता है जैसे किसी के मरने के बाद उनके देह को जलाने पर आया है। हे भगवान, अब ऐसी नौबत आ गई कि हम जलते हुए शव के पास सेक लें। यूं सोचते हुए विजया अपने दोनों बच्चों को मजबूरन वहां पर ले गई। विजया ने अपने दोनों बच्चों को पास में लिया और वो तीनों आग के सामने बैठ गए। उन चिता से आ रही आग के गर्मी से उनकी ठंड दूर हो रही थी।
माँ, जैसे तैसे सर्दी से तो छुटकारा मिल गया, अभी भूख का क्या करना है माँ?
बेटा कीर्ति, तुम दोनों यहीं पर बैठो, मैं आसपास जाकर खाने की कोई चीज मिलती हो तो देखती हूँ। ये सोचकर विजया आसपास खाने की चीज ढूंढने निकली। कुछ दूर जाते ही उसे नारियल के टुकड़े दिखाई दिए। वो बहुत खुश होकर उन्हें लेकर बच्चों के पास आई। बच्चों देखो, अब के लिए तुम इस नारियल से अपना पेट भर लो।
माँ, स्मशान में मिले इन नारियल को खा सकते हैं क्या?
बेटा कीर्ति, मरे हुए लोग भगवान के समान होते हैं। ऐसे लोगों के शव के पास किसी बात का डर नहीं होना चाहिए, ऐसे विजया ने समझाया। फिर तीनों ने नारियल खा लिए। इस तरह विजया दिन भर घूमकर कोई खाना मिलता तो अपने बच्चों को खिलाया करती थी। शाम होते ही स्मशान के पास जाकर किसी जलती हुई चिता के सामने हाथ सेकते थे। यूं एक दिन गांव के एक मुखिया ने उन तीनों को स्मशान की ओर जाते देखा। वो विजया के पास आकर बोला,
देखो विजया, मैं हर रोज तुम तीनों को स्मशान की ओर जाते हुए देख रहा हूँ। मैं तुम्हारे परिवार की परिस्थिति जानता हूँ। क्या तुम इस स्मशान की रखवाली कर लोगी? मैं हर महीने के अंत में कुछ पैसे दूंगा। मैंने कईयों को यहाँ पर रखने की कोशिश की, पर सब घबराकर भाग गए। तुम्हें यहाँ पर देखकर मुझे कुछ धीरज सा आया है। तुम्हारे बच्चों की पढ़ाई की जिम्मेदारी मेरी।
ऐसे गांव के मुखिया ने कहा। उस पर विजया ने हामी भरी। उस दिन से विजया ने भीख मांगना छोड़ दिया और उस स्मशान की रखवाली करने लगी। बालू और कीर्ति उस गांव में रहे स्कूल जाया करते। विजया कमाए हुए पैसों को जुटा कर रखा करती। बालू और कीर्ति स्कूल से लौटने के बाद दोनों छोटे मोटे काम कर पैसे कमाने लगे। इस तरह कुछ महीनों के बीतने के बाद उनके पास कुछ पैसे जमा हुए। विजया ने उनसे अपना एक छोटा सा घर बना लिया। तब से वो तीनों बहुत खुशी से रहने लगे।